Hello friend, doctor R K vet pet channel में आपका स्वागत है। आज मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूं कि डॉग में औरल हेमेटोमा के क्या कारण होते हैं, लक्षण कैसे दिखते हैं, पहचान कैसे की जाती है और साथ ही साथ में इसके इलाज और बचाव के बारे में भी हम लोग बात करते हैं। तो फ्रेंड्स, आइए अब हम लोग वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि ये जो औरल हेमेटोमा होता है, डॉग के कान में जो औरल हेमेटोमा होता है किसके कारण से होता है। तो इसमें क्या होता है, जो डॉग होते हैं उसमें जो परजीवी होते हैं, जैसे मक्खी काट ली या मच्छर काट लिया, उसके इन्फेक्शन की वजह से भी हो सकता है। फिर दूसरा कारण यह बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से हो सकता है, या उसमें कोई एलर्जी हो गई है तो उसके वजह से जब वो अपना कान मतलब सिर पर वो दीवार पर रगड़ता है तो उसके स्क्रैचेस की वजह से भी ऑरल हेमेटोमा देखने को मिलता है। ये इसके जनरली कारण होते हैं। अब आइए इसके हम लोग लक्षण के बारे में बात करते हैं कि हम कैसे पता लगाएं कि हमारे जो डॉग हैं, पेट्स है, उसको ऑरल हेमेटोमा हो गया है। तो उसमें आपको देखने को मिलेगा जो मतलब डॉग की पिन्ना होती है, कान की जो पिन्ना होती है, यानी कि जो जैसे ये कान है, कान में मतलब जो, जो अंदर पार्ट होता है उसमें सूजन हो जाती है। उसमें जो कान की नस होती है, नस में ए, मतलब क्या होता है, जो ब्लड वेसल होती है, ब्लड वेसल डैमेज हो जाती है, उसकी वजह से हो सकता है। या कह सकते हैं जैसे खूब ज़्यादा कान वो अपने दीवार पर रगड़ता है तो बहुत ज़्यादा स्क्रैचिंग हो जाती है, तो जो कान की मतलब नस होती है, नस में इन्फेक्शन हो जाता है, या कह सकते हैं जो ब्लड वेसल होती है तो उसमें इन्फेक्शन हो जाता है और जो खून होता है इकट्ठा होने लगता है, यानी कि जमा होने लगता है उसके कान में, तो उसको हम लोग ऑरल हेमेटोमा बोलते हैं। जब वो खून क्या होता है बहुत ज़्यादा जमा होने लगता है तो उसके जो डॉग के कान होते हैं सूज जाते हैं। जब कान सूज जाएगा तो उसको बहुत ज़्यादा दर्द होने लगेगा और जो डॉग होता है आपका वो एक तरफ सिर करके ऐसे करेगा और वो दीवार में बार बार रगड़ने की कोशिश करेगा। ये मतलब ऑरल हेमेटोमा की पहचान होती है। जब आप उसको मतलब टच करेंगे उसके कान को तो उसमें आप देखेंगे ऐसा लगेगा जैसे आपको मतलब फ्लूइड टाइप के भरा, यानी कि खून का थक्का उसमें भरा रहता है। वो कॉलीफ्लावर लाइक मतलब जैसे फूल गोभी का स्ट्रक्चर है उस तरीके से आपको देखने को मिलेगा। ये ऑरल हेमेटोमा की पहचान होती है। अब आइए इसके हम लोग डायग्नोसिस के बारे में बात करते हैं कि ऑरल हेमेटोमा को हम लोग कैसे डायग्नोस करते हैं। तो इसको हिस्ट्री और लक्षण के आधार पर डायग्नोस कर सकते हैं। फिर दूसरा निडल को प्रिक करके इसके जो फ्लूइड है मतलब जो ब्लड सेल है उसको एग्जामिन करके भी हम लोग डायग्नोसिस करते हैं। इस प्रकार से इसकी डायग्नोसिस की जाती है। अब हम लोग सबसे इम्पॉर्टेंट ट्रीटमेंट के बारे में बात करते हैं कि ऑरल हेमेटोमा जैसे आपके डॉग को हो गया, बिना सर्जरी किए इसको हम लोग कैसे ठीक कर सकते हैं, इसके इलाज के बारे में बात करते हैं। तो जैसे आपके डॉग को ऑरल हेमेटोमा हो गया है, आपको सर्जरी नहीं करानी है, आप चाहते हैं कि बिना सर्जरी के मेरे मेरा जो डॉग है उसको ऑरल हेमेटोमा की जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाए। तो आपको क्या करना है, आपको मतलब अपने रजिस्टर्ड वेटनरी डॉक्टर के पास जाना है, उनसे मतलब जो ईयर इन्फेक्शन के लिए एक ड्रॉप आता है पोमिसॉल का, पोमिसॉल का आपको ड्रॉप लेना है और उसको कान में डाल करके रुई से थोड़ा थोड़ा मतलब आपको ड्रॉप को डालना है दो तीन बार और उसको अच्छे से प्रॉपरली साफ़ करना है। ये आपको पहला काम करना है। फिर दूसरा जो बीटाडीन का सलूशन आता है, बीटाडीन का सलूशन जो मतलब उसको गाज बना करके उसको अच्छे से प्रॉपरली आपको कॉटराइज करना है, यानी कि आपको साफ़ करना है कान को। ये दो चीज़ हो गया। अब बात करते हैं अपने डॉक्टर साहब से कौन कौन से ऐसे इंजेक्शन आते हैं जो इंजेक्शन लगवा करके मतलब आपके डॉग को औरल हेमेटोमा की जो प्रॉब्लम है वो सही हो सकती है। तो उसमें सबसे पहला इंजेक्शन जो लगाया जाता है, एंटीबायोटिक्स का इंजेक्शन लगा सकते हैं, जैसे सिप्ट्रेक्सोन की एंटीबायोटिक आती है या इंटासेप्ट टेजोबैक्टम की एंटीबायोटिक आती है, वो अपने डॉग को आप लगवा सकते हैं, या अमीकासिन की एंटीबायोटिक आती है वो अपने डॉग को लगवा सकते हैं, या जेंटामाइसिन की एंटीबायोटिक आती है वो भी अच्छा काम करती है ईयर के लिए। तो ये मैंने आपको तीन एंटीबायोटिक बताई है, इंटासेप्ट टेजोबैक्टम हो गई, अमीकासिन हो गई, जेंटामाइसिन हो गई। इन तीनों में से कोई आपको एक एंटीबायोटिक अपने डॉग को लगवानी है। आपको तीन, अगर छोटा डॉग है तो आप उसको पॉइंट फाइव से एक एम एल इंट्रामस्कुलर दे सकते हैं। यदि बड़ा डॉग है, जैसे आपका डॉग तीन साल का है या छः साल का है, जैसे जर्मन शेफर्ड का डॉग हो गया, रोटवीलर का डॉग हो गया, या मतलब बुल डॉग हो गया, यानी कि जो बड़े डॉग हैं उसमें जो इसकी डोज लगाई जाती है इसको तीन एम एल से पाँच एम एल इंट्रामस्कुलर लगाते हैं। यानी कि आपको लोअर वाली जो डोज मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ, लोअर और अपर इन आप एज के हिसाब से और उसके बॉडी वेट के हिसाब से आप अपने डॉग को मतलब डोज लगवा सकते हैं। इसीलिए मैंने आपको मतलब जो छोटा डॉग है पॉइंट फाइव से एक एम एल बताया, जो बड़ा डॉग है उसको तीन एम एल से पाँच एम एल के बीच बताया है। यानी कि आपको कोई एक ही मतलब डोज आपको लगवानी है। और ये जो इंजेक्शन आपको एंटीबायोटिक लगवाना है कम से कम सात दिन आपको लगवाना ही लगवाना है, तभी जाके आपके डॉग को मतलब औरल हेमेटोमा से राहत मिलेगी। ये मैंने आपको पहला इंजेक्शन बताया। फिर दूसरा इंजेक्शन आपको इसमें प्रेडनिसोलोन का लगाना है। ये एक प्रकार का कॉर्टिकोस्टेरॉइड होता है, जैसे सूजन हो गई या ईचिंग हो रही है, एलर्जी हो गई है, इन्फेक्शन हो गया, ईयर इन्फेक्शन हो गया, तो प्रेडनिसोलोन का इंजेक्शन अच्छा काम करता है। जो बड़े डॉग होते हैं उसमें पॉइंट वन से पॉइंट थ्री एम एल के समथिंग इसको लगाया जाता है। जो बड़ा डॉग है तो उसको हम लोग पॉइंट फाइव से एक एम एल इंट्रामस्कुलर लगाते हैं। ये अब मैंने आपको दूसरा इंजेक्शन बताया। तीसरा इंजेक्शन, जैसे आपके डॉग को बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है, कुछ खा पी नहीं रहा है, जैसे आप रोटी दे रहे हैं नहीं खा रहा है, पेडिग्री आप उसको खिला रहे हैं नहीं खा रहा है, तो आप उस कंडीशन में दर्द को रोकने के लिए आप इसमें मिलाक्सीकेम का इंजेक्शन आता है वो यूज कर सकते हैं, या डॉग के लिए एक कैप्रोफेन करके इंजेक्शन आता है वो बहुत अच्छा काम करता है, वो आप दे सकते हैं। जो बड़ा डॉग है उसमें आपको तीन एम एल इंट्रामस्कुलर लगाना है, जो छोटा डॉग है आप उसको पॉइंट फाइव से एक एम एल इंट्रामस्कुलर दे सकते हैं। ये मैंने आपको तीन इंजेक्शन बताया। चौथा इंजेक्शन जैसे आपने एंटीबायोटिक भी लगाई, प्रेडनिसोलोन का भी इंजेक्शन लगाया और दर्द को रोकने के लिए इंजेक्शन लगाया, तो क्या होता है जो डॉग होता है उसके पेट में मतलब जब ज़्यादा इंजेक्शन लगा देते तो गैस बनने लगती है। तो एसिडिटी को रोकने के लिए हम लोग पेंटाप का इंजेक्शन देते हैं या एसीलाक का इंजेक्शन आता है वो भी दे सकते हैं। तो जो डॉग होता है इन पेंटाप या एसीलाक में से कोई एक इंजेक्शन आपको देना है। जो छोटा डॉग है तो उसको point five M L intramuscular या इंट्रावीनस दे सकते हैं। जो बड़ा डॉग है उसको आप लोग एक एम एल यानी कि फोर्टी एम जी का जो पेंटेप्राजोल आती है उसको पूरा आप बड़े डॉग को दे सकते हैं। ये मैंने आपको चौथा इंजेक्शन बताया। और पांचवा इंजेक्शन जैसे आपका डॉग कुछ खा पी नहीं रहा है, भूख मतलब बढ़ाने के लिए हम लोग पॉलीबियन का इंजेक्शन देते हैं। पॉलीबियन जो छोटा डॉग है उसमें पॉइंट फाइव एम एल दिया जाता है। इसको नस में भी दे सकते हैं, इसको मांस में भी दे सकते हैं, यानी कि इंट्रामस्कुलर और इंट्रावीनस दोनों तरीके से एन एस के साथ दिया जा सकता है। जो बड़े डॉग है उसमें आप तीन एम एल इंट्रामस्कुलर या इंट्रावीनस नस में दे सकते हैं। ये मैंने आपको टोटल कितने इंजेक्शन बताए, टोटल चार इंजेक्शन बताए। पहला एंटीबायोटिक हो गई, दूसरा कॉर्टिकोस्टेरॉइड हो गया, तीसरा दर्द को रोकने के लिए हो गया, चौथा इंजेक्शन आपको मल्टीविटामिन की चार इंजेक्शन मैंने आपको बताए। अब फ्रेंड्स ये हो गई इंजेक्शन की बात। अब हम लोग बात करते हैं कि अपने घर पे आपको किस प्रकार से अपने डॉग को रख रखाव करना है, क्या-क्या सावधानियां बरतनी है। तो आपको क्या करना है, अपने डॉग को जो एलिजाबेथ कॉलर आती है, मतलब उस कॉलर को आपको पहना के रखना है। कि, उस कॉलर को पहनाने से ये होता है कि जो डॉग है आपका वो बार-बार मतलब दीवार से उस कान को रगड़ेगा नहीं। तो यानी कि इन्फेक्शन को रोकने के लिए एलिजाबेथ कॉलर आपको पहनानी ही पहनानी है। फिर दूसरा काम ये करना है, अपने डॉग को जो मैंने आपको पोमिसाल का ड्रॉप बताया, उस ड्रॉप को आपको रोज़ाना दो दो तीन तीन ड्रॉप डाल करके कान की अच्छे से प्रॉपरली आपको सफाई करनी है। ये दो चीज़ मैंने आपको बताया, इस दोनों चीज़ को आपको विशेष ध्यान रखना है। फिर तीसरा आपको ये देखना है कि आपके डॉग में कहीं बहुत ज़्यादा सूजन तो नहीं हो रही है। ये जो मैंने आपको ट्रीटमेंट बताया अगर इससे नहीं सही हो रहा है तो फिर आपको अल्टीमेट सर्जरी ही करानी पड़ेगी। मतलब इसको अपने डॉग को मतलब एक सर्जरी होती है, जीप ऑपरेशन मेथड होती है, कान के लिए की जाती है। इसमें क्या होता है, जो डॉक्टर होते हैं वो वी शेप के कान को ऐसे काट काटेंगे और कान को काट करके उसको मतलब ऑपरेट कर देंगे। जितना भी फ्लूइड है मतलब जो गाढ़ा थक्का है खून का, उसको निकाल देंगे। उसको निकालने के बाद फिर क्या करेंगे, उसको सूचरिंग कर देंगे। सूचरिंग करने के बाद पूरा फ्लैप बना के आ, मतलब पूरा अच्छे से सूचरिंग करने के बाद उसको प्रॉपरली बैंडेजिंग करेंगे और बैंडेजिंग आपको पर डे करानी है। फ्रेंड्स, इस प्रकार से अगर मतलब करेंगे, जैसा मैंने आपको तरीका बताया इस तरीके से करेंगे तो आपका डॉग डेफिनेटली ऑरल हेमेटोमा से सही हो जाएगा। फ्रेंड्स, अगर मेरी वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन बटन को ज़रूर दबाएं। वीडियो देखने के लिए थैंक यू.